दोस्तों ये बात दुनिया का प्रतेक इंसान अच्छे तरह जानता है कि Amazon Company के मालिक Jeff Bezos दुनिया के सबसे धन्वान व्यक्ती है इतने धन्वान है कि दुनिया के बड़े से बड़े अमीर लोग भी उनके आगे पानी भरते हो नजर आते हैं जहां एक तरफ पूरी दुनिया के लिए कोरोना वायर ऐसे कभी शाब बना हुआ है तो हुई दूसरी तरफ Jeff Bezos के गई किसी वरदान की तरह साबित हुआ है आप यकीन नहीं कर पाएंगे लेकिन कोरोना काल में Jeff Bezos की कमाई कई गुना जादा बढ़ गई और आज की हमारे इस वीडियो में हम आपको कोरोना काल में बढ़ी Jeff Bezos की कमाई और उनकी जिन्दगी से जुड़े कुछ रोचक तत्थियों के बारे में बताएंगे तो चलिए दोस्तों बिना देर के इस रोमांचिक वीडियो को शुरू करता है दोस्तों आपको ये जानकर काफी हैरानी होगी कि आज के समय के एक कुछ सबसे बड़ी और कामयाब कमपनियां जैसे एपल, डिजनी, माइक्रोसॉफ्ट, गूगल और अमेजोन एक छोटे से गेराज ये दुकान में एक बहत छोटे सतर पर शुरू की गई थी और आज ये कमपनियां दुनिया की सबसे बड़ी और सबसे कामयाब कमपनियां कहलाती है अमेजोन एक ट्रिलियन डॉलर की कमपनियां और इस साल के अंतों होने तक इसका मार्केट कैप यानि बाजार पूंजी करण टू ट्रिलियन डॉलर तक पहुचने की आशंका है इस कमपनिय के मालिक जेफ बेजोस इस समय दुनिया के सबसे धनवान विक्ति बने हुए है जेफ अमेजोन कमपनी के 54 मिलियन शेयर के मालिक है जो अमेजोन के कुल शेयर का लगबग 11.2 प्रतिशत हिस्सा है और उनकी कमाई पूरी तरह Amazon कमपनी के शेर की कीमत पर ही मिरभर गड़ती है। यदि कमपनी के शेर की कीमत बढ़ती है तो जेफ बेजूस की नेट वर्थ भी बढ़ जाती है। और जब शेर की कीमत गड़ती है तो बेजूस की नेट वर्थ भी गड़ जाती है। लेकिन पिछले कुछ समय से अमेजून की शेर की कीमत लगातार उपर की तरह भी बढ़ी है। और इसी वज़े से बेजूस दुनिया के बाकी अमीर लोगों को काफी पीछे छोड़ चुके हैं। इसी साल अगस्त के महिने में अमेजून कंपनी की कीमत अपने अब तक के सबसे उचे सर पर पहुँच गई। और उस समय कंपनी की एक शेर की कीमत लगबग 352 डॉलर थी। कंपनी की शेर की कीमत में इस उच्छाल के आने का बिजूस को बड़ा फायदा हुआ। उनकी अपने खुद की नेट वर्थ लगबग 204 बिलियन डॉलर पहुच गई। और बेजूस इतिहास के पहले ऐसे शक्स बने जिनकी नेट वर्थ ने 200 बिलियन डॉलर के आंकडे को छुआ। यहां तक की माइक्रोसोफ्ट के मालिक बिल गेट्स भी आज तक इस आंकडे को छून ही पाए। अपने अब तक के करियर में बिल गेट्स सबसे ज़्यादा 158 बिलियन डॉलर के आंकडे तक ही पहुच पाए है। इस वीडियो के बनने के समय बिजूस की नेट वर्थ हो 175 बिलियन डॉलर है। और हो सकता है वीडियो अपलोड होने तक बिजूस की नेट वर्थ इससे भी ज़ादा बढ़ जाए। अब सवाल ये उठता है कि जब कोरोना ने सब के बिजूस को ठप कर दिया तो बिजूस को इतना ज़्यादा फाइदा कैसे हुआ। दरसल हुआ ये कि कोरोना की वज़े से दुनिया के लगभग सभी देशों में लोगडाउन लगा दिया गया था और शहरों में हर तरह की सेवाओं को बंद कर दिया गया था। शुरुआत में ऑनलाइन शॉपिंग पर भी रूख लगा दिया लेकिन कुछ समय बाद इसको फिर से शुरू कर दिया गया चुकि दुनिया के सभी बड़े शहरों की मुख्य मार्केट्स बंद पड़ी हुई थी और लोग कोरोना के डर से पब्लिक प्लेस में जाना भी न शुरुआत कर लिया लोग जितने जादा ऑंलाइन शॉपिंग का इस्तिमाल करते हैं उतना है बेजूस की नेटवर्द बढ़ती जाती है इस बात पर विश्वास करना थोड़ा मुश्किल है कि बेजूस ने अमेजोन की स्थापना सिर्फ किताबें बेचने के लिए की टी और कई सालों तक Amazone सिर्फ किताबे बेचने का एक काम करती रही लेकिन आज Amazone हर तरह की चीज़े बेचती है बेजोस ने Amazone कमपनी की शुरुआत साल 1994 में वाशिंग्टन शहर में इस्तित अपने घर के एक गेराज से की थी इस कमपनी को शुरू करने के लिए बेजोस ने अपने माता पिता से दो लाग पचास हजार डॉलर लिये थे और शुरुआत में मुश्किले आने पर बेजोस ने अपने माता पिता से कहा था कि शायद उनकी कमपनी डूब जाएगी लेकिन बिजोस की मेहनत और लगन से ये कंपणी हर मुश्किल को पार करती चली गई और आज दुनिया की सबसे बड़ी कंपणी बन चुकी है वैसे तो Amazon मुख्य रूप से एक online shopping website के रूप में ही जाने चाती है लेकिन आज ये सिर्फ एक website से कहीं ज़्याद आगे बढ़ चुकी है उधारन के लिए Amazon की Amazon Prime Video Streaming Service दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी streaming service है इसके लावा Amazon की cloud service की कीमत 17 billion डॉलर से भी ज़्यादा है Amazon electronic device भी बनाती है जैसे fire tablet, kindle और Amazon echo आदी और खबर है कि Amazon अगले साल अपना fitness band Hello भी launch करने वाली है वैसे तो दुनिया के सभी लोगों के लिए साल 2020 काफी खराब रहा लेकिन इसके बिल्कुल उलट ये साल अब तक बेजूस की जिन्दिकी का सबसे शांदर साल चल रहा है इस साल की शुरुआत यानि जन्वरी की पहले तारीख वो बेजूस की net worth 115 billion डॉलर थी और सिर्फ 8 महिने 27 अगस्त को बेजूस की net worth 204 billion डॉलर पर पहुँच गई यानि बेजूस ने मातरा आठ महिने में 89 billion डॉलर की कमाई कर ली आपको बता दे हमारे भारत के सबसे धन्वान व्यक्ती मुकेश अम्मानी की नेट वर्थ इस समय 85 बिलियन डॉलर है यानि कह सकते हैं कि बेजोस ने सिर्फ आठ महिने में उससे भी जादा पैसा कमा लिया जितना मुकेश अम्मानी के पास इस समय मौझूद है जिस रफ़तार से बेजोस तरक्की कर रहे हैं उस हिसाब से बहुत से लोगों मानना है कि बेजोस दुनिया के ऐसे पहले इंसान बन सकते हैं जिनकी नेट वर्थ वन ट्रिलियन के आकड़े तक पहुँच जाए विशेशग्यों का मानना है कि बेजोस को नेट वर्थ इस साल के अंतर तक और ज़ादा बढ़ सकती है हाला कि Amazon ने साल 2020 में काफी तरक्की की है और हमें नई चीज़ें देखने को मिली है लेकिन Amazon आने वाले समय में और भी ज़ादा नई चीज़ें पेश करने की तयारी कर रहा है Amazon कंपनी शुरुआत से ही ओनलाइन शॉपिंग के एक्सपिरियंस को और ज़ादा बहतर बनाने के प्रयत्न में लगी हुई है और इस समय Amazon 30 मिनट के पैकेज डिलिवरी सिस्टम को बनाने का काम कर रही है सोचिए जिस प्रकार हम पीज़ा ओर्डर करते हैं और वो आदे घंटे के अंदर हमारे पास पहुँच जाता है यानि आने वले समय में आपका Amazon पैकेट को इनसान नहीं बलकि एक ड्रोन लेकर आया करेगा ये अपने आप में बहुत एक कमाल की बात होगी इसी साल अगस्त के महीने में अमेरिका के अंदर Amazon को ड्रोन के जरिये डिलिवरी करने की पॉमिशन मिल गई है जिसका मतलब ये है कि अमेरिका के अंदर Amazon की ड्रोन डिलिवरी सर्विस बहुत जल्द शुरू हो सकती है बताया जा रहा है कि इस सर्विस का नाम Amazon Prime Air रखा जाएगा हलाकि अमेरिका के मुकाबले भारत में इस तरह की डिलिवरी सिस्टम शुरू होने में थोड़ा समय लग सकता है लेकिन अबात पूरी तरह से साफ है कि आने वाले समय में जेफ बेजूस की नेट वर्थ और जदाउं चाहियों को छूने वाली है Amazon अमेरिका के अंदर इस सर्विस को शुरू करने पर बहुत तेजी से काम कर रहा है और यही कारण है कि साल 2020 में Amazon ने अपने फुल फिल्मेंट सेंटर की संख्या को दुगना कर दिया और इसके साथ या Amazon ने अमेरिका के अंदर इसी साल फरवरी के महने में अपना पहला ग्रोसरी स्टोर अमेजोन गो खोला था और इस समय ग्रोसरी स्टोर की संक्या 21 पार कर चुकी है बहुत जल्दी दूसरे देशों में इस तरह के स्टोर देखने को मिल सकते हैं जैसे जैसे Amazon का बिजनस बढ़ रहा है वैसे वैसे जेफ बेजोस की नेट वर्थ भी बढ़ती जा रही है ये बात जानकर आपको काफी हैरानी होगी कि Amazon कमपनी की CEO होने के नाते बेजोस का वारशिक वेतन मातर 81,840 डॉलर है जबकि दुनिया के दूसरी बड़ी कमपनीों के CEO की सैलरी अकसर मिलियन डॉलर में होती है लेकिन बेजोस इसको सिर्फ पैसों की बरबादी मानते हैं तो वो प्रती सेकंड लगभग 219 डॉलर कमाते हैं इसको अगर हम भारतिय रुपों के हिसाब से देखें तो बेजोस की मातर 1 सेकंड की कमाई 1,63,000 रुपे से भी जाता है इतना पैसा हमारे भारत के ज़्यादातर लोग पूरे साल भर में भी नहीं कमा पाते हैं और सर्फ इंसान ही नहीं बलकि दुनिया के बहुत से देशों की नेट वर्थ भी जेफ बेजोस की नेट वर्थ से कम है आप कोई जानकर हैरानी होगी कि जिस समय जेफ बेजोस की नेट वर्थ अपने शिखर पर थी तो वो न्यूजिलेंड देश की लगभग पूरी जीडीपी के बराबर थी और आप सभी लोगे बात जानते ही होंगे कि न्यूजिलेंड कोई बहुत छोटा देश नहीं है इसके लाब बेजोस की नेट वर्थ हंगरी, कजाकिस्तान, यूकरेन, स्लोवाकिया और मौरक्को जैसे देश की जीडीपी से कहीं जादा है और इतना ही नहीं यदि शिकलंका, आइसलेंड, लकसंबर्ग, देशों की जीडीपी आपस में जूर दी जाए तो भी वो बेजोस की नेट वर्थ के बराबर नहीं होगी और यह अपने आप में अद्भुत बात है बहुत से लोगे जानते होंगे कि पिछले साल बेजोस का उनकी पतनी मखेंजी स्कॉर्ट से तलाक हुआ इस तलाक में उन्हें अपने अमेजोन शेयर का 25 प्रतेशत हिस्सा अपने पतनी को देना पड़ा था जिसकी कीमत उस समय 38 बिलियन डॉलर थी और आज बेजोस की पूरु पतनी इन अमेजोन शेयर की कीमत 68 बिलियन डॉलर कर चुकी है जिसने इन्हें दुनिया के सबसे अमीर महिला बना दिया है जिस बेजोस की जीवन जीने का तरीका अमेरिका के दूसरे मश्यूर बिलियनियर बिल गेट्स और वरन बफ़र्ड से बिलकुल अलगए जाए एक तरब बिल गेट्स और वर्रन बफर्ड बेहद साधारन जीवन जीते हैं और इतनी कमाई का जादा से जादा हिस्ता दान में देना पसंद करते हैं तो हैं दूसरे और बेजोस एक महेंगा शान और शौकत से भरपूर राजाओं जैसा जीवन जीना पसंद करते हैं आलागि बेजोस काफी पैसा दान करते हैं लेकिन अगर उनकी तुलना बिल गेट्स और वर्रन बफर्ड से की जाए तो बेजोस इस मौमले में उन से काफी पीछे रह जाते हैं और इसी वजय से बेजोस हमेशा लोगु की आलोचनाओं का शिकार बंते हैं आपको क्या लगता है बेजोस के बिल गेट्स की तरह दान न करने पर क्या लोगों द्वारा उनकी आलोचना करना सही है आप comment box में अपने राय जरूर देना तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही वीडियो आपको कैसे लगी comment करके जरूर बताना और वीडियो चिलेगे उतों इसे like और share कर देना हम मिलेंगे आपको एक ऐसी और romantic वीडियो में धन्यवाद